दोस्तों, आज ज्येष्ठ अमावस्या है और आज के दिन करने वाले बहुत ही चमत्कारी उपाय मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। अगर घर में कोई परेशानी है, रुपए पैसों की तंगी है, घर में आर्थिक परेशानी है, तो इनको दूर करने के लिए आपने ये उपाय करने हैं। और अगर आपके दुश्मन आपको परेशान कर रहे हैं उसके लिए भी इसमें उपाय है। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही सटीक हैं और आप आज जो कामना करोगे, जो भी मांगोगे वो आपका पूरा होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम, मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर। आप सभी का मेरे चैनल चेंज योर फॉर्चून में स्वागत है। अगर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चले चलते हैं वीडियो की तरफ और उपाय की तरफ जो मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, ज़िंदगी में अगर कोई दोष हो तो वो दोषों से हमारा जीवन नर्क बन जाता है और तर्पण आदि करने से इन दोषों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, वर्ष की समस्त अमावस्या में ज्येष्ठ अमावस्या को बड़ी अमावस्या कहा गया है। इस अमावस्या के दिन shani jayanti और वट सावित्री व्रत किया जाता है। इस बड़ी अमावस्या के दिन अनेक उपाय किए जाते हैं जो धन की वर्षा करवाकर जीवन को सुखों से भर देते हैं। आज ज्येष्ठ अमावस्या है और आज अपनी आवश्यकता अनुसार और कामना के अनुसार विशिष्ट उपाय कीजिए, फिर देखिए क्या बदलाव आता है आपकी लाइफ में, आपके जीवन में कैसे ये चमत्कार होता है। ये सारे उपाय अलग-अलग तरीके से आपने करने हैं। दोस्तों, ज्येष्ठ अमावस्या के दिन रोगों और अपने शत्रुओं को परास्त करने के लिए ये उपाय कीजिए। आज किसी हनुमान मंदिर में जाएं, हनुमान जी के गदा से थोड़ा सिंदूर लेकर पांच पीपल के पत्तों पर सिंदूर से हम लिखें और उसके नीचे शत्रु का नाम लिखें। इन पांचों पत्तों को निर्जन स्थान, जंगल आदि में किसी पेड़ के नीचे एक फीट गहरा गड्ढा खोदकर उसमें डालकर मिट्टी से गड्ढे को भर दें। चुपचाप चले आएं और पीछे मुड़कर बिल्कुल भी ना देखें। वापस आते समय कुछ हलचल, आवाज़ अनुभव हो तो पीछे मुड़कर ना देखें। यदि रोगी को रोग ठीक करना चाहते हैं तो पीपल के पांच पत्ते लेकर उन पर सिंदूर से ऊपर हम लिखें और नीचे रोगी का नाम लिखकर इन पत्तों को बहते पानी में बहाकर पीछे मुड़कर बिल्कुल भी ना देखें और घर आकर इन दोनों उपाय के बाद घर आकर अपने हाथ मुंह धो लेना है। घर में अगर आर्थिक तंगी है, रुपए पैसे नहीं रुकते हैं, तो उसके लिए आपने ये उपाय करना है। ज्येष्ठ अमावस्या के दिन दोपहर बारह बजे से पूर्व पीपल के पेड़ की चौवन परिक्रमा करते हुए पानी में कच्चा मीठा दूध मिलाकर अर्पित करें। इस दौरान ओम नमो भगवते वासुदेवाय या कृष्णाय नमः मंत्र का मानसिक जाप करते रहें। चौवन परिक्रमा होने के बाद वहीं बैठकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। फिर सूर्यास्त के बाद उसी पीपल के पेड़ के नीचे उड़द के आटे का सात दीपक बनाकर उनमें तिल का तेल भरकर प्रज्वलित करें। इस प्रयोग से धन तंगी दूर होगी।
अमावस्या का दिन पितरों को प्रसन्न करने का दिन होता है। इस दिन पितृ दोष, काल सर्प दोष, नाग दोष, ग्रहण दोष, विष दोष दूर करने के लिए पितृ पूजा करें। किसी पवित्र नदी या कुएं बावड़ी के किनारे किसी पुरोहित से पितरों की शांति के निमित्त पिंडदान, तर्पण, श्राद्ध करवाएं। गायों को हरा चारा खिलाएं, ब्राह्मणों को भोजन करवाएं, उचित दान दक्षिणा देकर आशीर्वाद प्राप्त करें। दोस्तों, आज के दिन आपने दोषों को दूर करने और पुण्य की प्राप्ति के लिए अमावस्या वाले दिन तिल, जौ, गेहूं, चावल, मूंग दाल, वस्त्र एवं धन आदि का दान करना है। ज्येष्ठ मास की अमावस्या यानी कि आज के दिन बहते हुए पानी में नारियल या फिर नाग नागिन का जोड़ा बहाने पर काल सर्प दोष मुक्त से मुक्ति मिलती है। आज के दिन विधि विधान से पितरों की पूजा, तर्पण आदि करने पर पितृ दोष से मुक्ति मिलती है। आज के दिन पीपल के पेड़ की जड़ में दूध और जल डालें। शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का चौमुखा दीपक जलाएं। इस दिन यानी आज के दिन पीपल के पेड़ पर कच्चा दूध, काले तिल, गंगा जल, चीनी, फल, चावल, जल अर्पित करें। इन चीज़ों को अर्पित करते समय ओम पितृभ्यः नमः मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से हर कार्य पूर्ण होगा। आज के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा करें तथा पेड़ को जनेऊ व अन्य पूजन सामग्री अर्पित करें। shanidev की कृपा पाने के लिए आज के दिन काली चींटियों को खाने के लिए आटे में चीनी मिलाकर डालें। इसके अलावा यदि संभव हो तो आप कोए और चील आदि को खाने के लिए भी चीज़ें डालें। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.